अब हम एक famous conjecture के बारे में बात करेंगे एक conjecture एक कहता है कि अगर input number even है उसे 2 से विवाजन कीजिए अगर वो number odd है उसे 3 से multiply करके उसे उसको 1 से जोड़िए एक process आपको repeat करते गए तो finally आपको number 1 बन जाएगा तो चलिए अब इस problem का हम solution हाल करने की कोशिश करें तो हमने user से एक number read करेंगे जिसका data type है unsigned long int तो user से number enter करने की request कर रहे हैं अब हम क्या करेंगे इस बार हम आपको do i loop कैसे use करना हम उसका समझाएंगे आपको तो पहले सबसे पहले क्या check करेंगे if number mod 2 is equal to 0 ठीक है यानि वो even number है तब उस number को हम 2 से विवाजन करेंगे number is number divided by 2 else automatic अगर even नहीं है तो number odd होना compulsory है तब हम क्या करेंगे else number is number into 3 plus 1 और हमें intermediate number देखने के लिए हम क्या करेंगे बीच में number का value क्या है देखने के लिए हम क्या करेंगे percentage ld ठीक है num को print करते जाएंगे इस तरह हमें पता चलेगा कि number का value every stage loop में क्या है यह process हमें कब तक करना चाहिए है जब तक number 1 ना हो ठीक है तो do while में important है कि while के बाद आपको semicolon आएगा तो अगर आप इस program देखोगे तो मैं ऐसे समझाओंगा आपको input एक number लेंगे हम अगर number even है हम दो से विबाजन करेंगे ठीक है और number को print करेंगे वापस अगर समझ लीजे number odd है number को 3 से multiply करेंगे और number को 1 से जोडेंगे और हम number को print करते जाएंगे इस loop में ताकि हमें पता चले की number का processing कैसा चल रहा है अगर हम यह process करते गए चाए जो भी integer हो finally हो one हो जाएगा तो इस program को हम पहले compile करके execute करने की कोशिश करेंगे चले compile करके देखेंगे कि कुछ errors तो ना हो इसमें चीक है हम number एंटर करेंगे समझ लिजे 9 और 9 का processing कैसा होता देखेंगे हमें देखेंगे 9 क्या हो गया 9 into 3 27 27 plus 1 28 28 बन गया 14 14 बन गया 7 7 into 3 21 plus 1 22 11 34 17 बढ़ते गया 52 26 13 40 20 10 5 16 8 4 2 और 1 तो अगर आप यहां देखें number finally नीचे आके 1 पे रुख गया अब और एक number हम enter करके देख सकते हैं थोड़ा बड़ा number enter करेंगे हम 8000 चीक है देख लेंगे इसका क्या होगा तो अगर आप यह भी देख लिए आपने 8000 भी यहां पे अगर processing जो चल गया फाइनली 8000, 4000, 2000, 1500, 250, 125 125 से 376 हो गया तो ऐसे ही उसके number चेंज होते गए लेकिन फाइनली number last को आके एक पे रुख गई है अगर आप number 1 में enter करोगे assuming 1 आप odd number बानते हो तो वो भी process देख लिजे क्या होगा देखे 1 भी 4, 2, 1 से process होके कतम हो गया तो यह था simple logic हम number को reduce करते गए तो famous conjecture क्या कहते गया number अगर even है उसे divide by 2 करते जाहिए अगर number odd है तो 3 से multiply करके एक से जोड़िये यह process आप repeat करते जाहिए जब तक number 1 ना हो हमने while loop इसलिए नहीं लिया क्योंकि अगर input number 1 है अगर यह while condition था तो body of the loop के अंदर नए enter होता do while में क्या है at least एक time body of the loop में enter करेगा और इसका program processing बिल्कुल सही होगा